ओम श्री परमात्मने नमः। अथ सप्तमोऽध्याय ज्ञान विज्ञान योग परिचय। प्रथम षटक कर्म योग। श्रीमद् भगवद गीता के प्रथम छह अध्यायों में प्राचीन परिपाटी के अनुसार प्रथम अध्याय में अर्जुन विषाद योग द्वारा उस विषय का प्रवेश कराया गया है, जिसका विवेचन उसके आगे आने वाले अध्यायों में किया जाएगा। उसके बाद भगवान श्री कृष्ण ने पहले सांख्य योग का वर्णन किया और फिर कर्मयोग का विशद विवेचन किया। तत्पश्चात भगवान ने कर्म संन्यास और कर्म योग दोनों साधनों के द्वारा एक ही फल की प्राप्ति बताई और उसके बाद ध्यान के विषय में बताकर दोनों निष्ठाओं अर्थात सांख्य निष्ठा और योग निष्ठा में उसकी उपयोगिता बताई। इस प्रकार छह अध्यायों में ग्रंथ के विषय से संबंधित सभी सामग्री का वर्णन किया गया है। परंतु अर्जुन की विशिष्ट जिज्ञासा के उत्तर में मुख्यतया कर्मयोग का ही वर्णन किया गया है। इसलिए इन छह अध्यायों के षटक को कर्मयोग षटक कहा जाता है। द्वितीय षटक भक्ति योग। अब सातवें अध्याय से बारहवें अध्याय तक भगवान अपने निज स्वरूप का रहस्य और आत्म की, आत्मा की शक्ति से प्रकाशित प्रकृति का वर्णन करेंगे। साथ ही उस प्रकृति से उत्पन्न सांसारिक प्रपंच का भी वर्णन होगा। अज्ञान से सांसारिक प्रपंच को वास्तविक मान लेने से जिन अनर्थों की उत्पत्ति होती है, उनके निवारण के लिए भगवान की भक्ति ही सर्वोत्तम साधन है। इस षटक के अंतिम अध्याय अर्थात बारहवें अध्याय में भक्ति योग का निरूपण किया जाएगा। अतः इस षटक को भक्ति योग षटक कहा जाता है। तृतीय षटक ज्ञान योग। तेरहवें अध्याय से अठारहवें अध्याय तक का षटक यद्यपि ग्रंथ में कहे गए सभी तत्वों से संबंधित है, तथापि उसमें ज्ञान का बाहुल्य है, अतः उसको ज्ञान योग षटक कहते हैं। ज्ञान विज्ञान अज्ञान। जैसा ऊपर कहा गया है, भगवान के अनुपम रहस्य के उद्घाटन से चित्त में जो प्रकाश होता है उसे ज्ञान कहते हैं। भगवान की माया शक्ति अर्थात प्रकृति भी भगवान की प्रेरणा से ही कार्य करती है और उस अखंड एक रस ब्रह्म को विविध रूपों में व्यक्त करती है। इसके बोध को विज्ञान कहा जाता है। इन विविध रूपों से उत्पन्न हुए संसार प्रपंच में वास्तविकता का जो भान होता है उसे अज्ञान कहते हैं। उस अज्ञान का निवारण ज्ञान और विज्ञान के प्रकाश से ही हो सकता है। अतः इस सातवें अध्याय का नाम ज्ञान विज्ञान योग रखा गया है। संबंध, इस ज्ञान और विज्ञान को प्रकाशित करने की प्रतिज्ञा करते हुए श्री भगवान कहते हैं। श्लोक नंबर एक, श्री भगवान ने कहा, हे पार्थ, तू मुझमें अनन्य प्रेम से आसक्त हुए मन वाला और अनन्य भाव से मेरे परायण योग में लगा हुआ, मुझको संपूर्ण विभूति, बल, ऐश्वर्य आदि गुणों से युक्त सबका आत्मरूप जिस प्रकार संशय रहित जानेगा उसको सुन। श्लोक नंबर दो, मैं तेरे लिए इस रहस्य सहित तत्व ज्ञान को संपूर्णता से कहूँगा कि जिसको जानकर संसार में फिर और कुछ भी जानने योग्य शेष नहीं रहता है।
ज्ञान विज्ञान सहित भगवत तत्व को जानने का अधिकारी। अपने तत्व को प्रकाशित करने के लिए भगवान पहले श्लोक में उन गुणों का वर्णन करते हैं जिनसे विभूषित व्यक्ति उनको जानने का अधिकारी बनता है। ऐसे व्यक्ति में निम्नलिखित तीन गुण होने चाहिए। नंबर एक, भगवान में अनन्य प्रेम। नंबर दो, भक्ति परायण होना। नंबर तीन, योग युक्त होना। नंबर एक, भगवान में अनन्य प्रेम। साधारणतया मनुष्य में सांसारिक विषयों से सुख प्राप्ति की आशा रहती है, परंतु जिसको भगवत तत्व की थोड़ी सी झलक भी मिल जाती है, उसके चित्त में भगवान के लिए प्रेम जागृत हो जाता है। जिस व्यक्ति को सब सुखों की प्राप्ति के लिए भगवान से ही आशा लगी रहती है और उसमें वह संसार की किसी वस्तु की भागीदारी सहन नहीं कर सकता है, ऐसे भगवत प्रेमी को इस श्लोक में मैया सख्त मना कहा गया है। नंबर दो, भक्ति परायण होना। अपने उद्धार के लिए साधन में लगने पर भी भगवान के ही आश्रय पर अटूट विश्वास रखने वाले भगवत परायण व्यक्ति को मदाश्रय कहा गया है। नंबर तीन, योग युक्त होना। भगवान के आश्रय पर विश्वास रखते हुए भी जो व्यक्ति साधन में दत्तचित्त लगा हुआ है, ऐसे योग युक्त व्यक्ति को योगम युंजन कहा गया है। इस प्रकार के गुणों से जो व्यक्ति विभूषित है, वह भगवान को तत्व से जानने का अधिकारी होता है। दूसरे श्लोक में भगवान यह कहते हैं कि उनको तत्व से जान लेने के साथ ही साथ उस प्रकृति को भी जानना आवश्यक है, जो अखंड एक रस ब्रह्म को विविध रूपों में व्यक्त करके इस सांसारिक प्रपंच का दिग्दर्शन कराती है। जो लोग इस प्रकार परमात्मा और उनकी प्रकृति को जानने की इच्छा नहीं रखते, वे उस प्रकृति के वश में होकर संसार को वास्तविक समझते हुए विविध अनर्थों के शिकार हो जाते हैं और तरह तरह के गुण दुख उठाते हैं। इसलिए भगवान दूसरे श्लोक में यह कहते हैं कि ज्ञान और विज्ञान को जान लेने के बाद, अर्थात प्रकृति के सहित परमात्मा के रहस्य को जान लेने के बाद फिर कुछ जानना शेष नहीं रहता, क्योंकि फिर सांसारिक प्रपंच का कोई प्रभाव मनुष्य पर नहीं हो सकता। संबंध इस स्थल पर भगवान एक चेतावनी देते हुए कहते हैं, श्लोक नंबर तीन, परंतु हजारों मनुष्यों में कोई ही मनुष्य मेरी प्राप्ति के लिए प्रयत्न करता है और उन यत्न करने वाले योगियों में भी कोई ही पुरुष मेरे परायण हुआ मेरे को तत्व से जानता है। भगवत तत्व जानने वालों की दुर्लभता। अधिकांश मनुष्यों की चेतना में यह मान्यता दृढ़ रूप से स्थिर रहती है कि कदाचित जिसे बहुत से लोग ठीक समझते हैं वही ठीक होता है। यह सिद्धांत सांसारिक व्यवस्था और व्यवहार पर तो कुछ मात्रा में लागू होता है, परंतु आत्मा और प्रकृति के रहस्य को जानने के क्षेत्र में इस सिद्धांत का कोई प्रवेश ही नहीं है। अधिकांश मनुष्यों की चेतना में सांसारिक प्रपंच वास्तविक की भांति प्रकाशित रहता है।
जो कुछ इंद्रियों द्वारा ग्रहण होता है, उसे वे वास्तविक समझते हैं और शेष सबको काल्पनिक। यदि थोड़ी देर के लिए भी वे एकाग्रचित से विचार करें तो वे जान जाएँगे कि जो इस समय यथार्थ वास्तविक लग रहा है, वह कुछ क्षण बाद ही एक बीती याद से अधिक कुछ न रहेगा। परंतु इस वास्तविकता को जानने से कुछ भयसा लगता है और इस कारण मनुष्य यह सोचता है कि मैं वह मार्ग अपना लूँ जिस पर अन्य सब चल रहे हैं। ऐसे लोगों की संख्या संसार में बहुत होती है। और इसलिए भगवान इस श्लोक में एक महत्वपूर्ण चेतावनी देते हैं। वे कहते हैं कि हजारों मनुष्यों में कोई एक मनुष्य ही भगवान की प्राप्ति के लिए प्रयत्न करता है, इसलिए उनकी प्राप्ति के प्रयत्न में हजारों में कोई एक बिरला ही लगता है। और आगे भगवान यह भी कहते हैं कि इस प्रकार से यत्न में लगे हुए हजारों व्यक्तियों में से कोई एक ही उनको तत्व से जान पाता है। भगवान की इस घोषणा से निरुत्साहित होने की आवश्यकता नहीं है। वास्तव में तो यह घोषणा उत्साहवर्धक है, क्योंकि इसमें प्रकारांतर से यह बताया गया है कि यत्न में लगा हुआ व्यक्ति अंत में सफलता को प्राप्त कर ही लेता है। छठवें अध्याय में यह घोषणा कर ही चुके हैं कि यत्न करने वाला व्यक्ति यदि इस जन्म में सिद्धि को प्राप्त नहीं होता तो उसको अगला जन्म इस प्रकार मिलता है जिसमें वह अपने प्रयत्न में सफल हो ही जाता है। इस बात को एक उदाहरण द्वारा समझा जा सकता है। गुलाब की एक झाड़ी में उसकी पत्तियों, कांटों और टहनियों का भार लगभग पाँच या छः किलोग्राम होता है। यदि फूलों का भार लें तो वह कठिनाई से 500 ग्राम ही निकलेगा, परंतु गुलाब को उन फूलों के लिए ही बोया जाता है और पत्तियां, कांटे व टहनियां उन फूलों के पोषण के लिए ही होते हैं। उन 500 ग्राम फूलों में से भी लगभग 10 ग्राम ही इत्र निकल पाएगा। यद्यपि प्राप्त करने योग्य फूल व इत्र ही हैं, परंतु पत्तियां, कांटे और टहनियां भी अत्यावश्यक वस्तुएं हैं। उन्हीं से फूलों का जीवन है। इसी प्रकार भगवत प्रेम की प्राप्ति ही जीवन की सुगंध है, पर मात्रा की दृष्टि से वह अन्य व्यक्तियों व पदार्थों की तुलना में न्यून अवश्य है। संबंध। अब भगवान पहले अपनी अपरा और परा प्रकृतियों का स्वरूप बताते हैं। श्लोक नंबर चार। हे अर्जुन, पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु और आकाश तथा मन, बुद्धि और अहंकार भी ऐसे यह आठ प्रकार से विभक्त हुई मेरी प्रकृति है। श्लोक नंबर पाँच। सो यह आठ प्रकार से भेदों वाली तो अपरा है, अर्थात मेरी जड़ प्रकृति है। और हे महाबाहो, इससे दूसरी को मेरी जीव रूप परा अर्थात चेतन प्रकृति जान कि जिससे यह संपूर्ण जगत धारण किया जाता है। अब पहले अपरा प्रकृति को लें। अष्टधा जड़ प्रकृति अपरा। इसमें पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु और आकाश ये पाँच स्थूल तत्व कहे गए हैं। इन पाँचों के साथ इनके सूक्ष्म रूप अर्थात पाँच तन्मात्राओं का अंतर्भाव भी समझना चाहिए। ये तन्मात्राएँ क्रमशः गंध तन्मात्रा, रस तन्मात्रा, तेज तन्मात्रा, स्पर्श तन्मात्रा और शब्द तन्मात्रा हैं। आकाश तत्व का गुण अवकाश है, जो कंपन युक्त होने के कारण कंपन से उत्पन्न होने वाले शब्द को जन्म देता है। वायु का गुण अत्यंत सूक्ष्म स्पर्श है। अग्नि तेज तत्व की शक्ति से व्याप्त होती है, जो प्रकाशमान है। जल रसात्मक गुण से परिपूर्ण है और गंध सूक्ष्म अवस्था में पृथ्वी को व्यक्त करता है। इन पाँच भूत तत्वों के सूक्ष्म और स्थूल रूपों के बाद मन आता है। मन यद्यपि जड़ है, तथापि इसका गुण गतिशीलता है और गतिशीलता के कारण ही इसमें संकल्प और विकल्प उत्पन्न होने की क्षमता है। मन के ऊपर अहंकार तत्व है जो विभिन्नता प्रदान करने वाली शक्ति है। यह अपने विकृत रूप में अभिमान, घमंड, दर्प इत्यादि में व्यक्त होता है, परंतु इसका मूल तत्व भेदात्मक ज्ञान है। अहंकार के ऊपर बुद्धि का स्थान है, जिसका गुण निश्चय करना है। बुद्धि भी यद्यपि जड़ तत्व है, परंतु इसमें भगवत तत्व को प्रतिबिंबित करने की विशेष सामर्थ्य है। उस तत्व से आलोकित होने पर बुद्धि में विवेक जागृत होता है। भगवान ने यहाँ अपनी अपरा प्रकृति के आठ भेद बताए हैं, परंतु जिस प्रकार भूत तत्वों के सूक्ष्म और स्थूल रूप में दस भेद ऊपर कहे गए हैं, इसी प्रकार मन भी पाँच ज्ञानेंद्रियाँ और पाँच कर्मेंद्रियों का अधिष्ठाता है। इस प्रकार पाँच स्थूल भूत, पाँच सूक्ष्म तन्मात्राएँ, पाँच ज्ञानेंद्रियाँ, पाँच कर्मेंद्रियाँ, मन, अहंकार और बुद्धि द्वारा तेईस तत्वों की गणना हो जाती है। भगवान ने उपर्युक्त चौथे श्लोक में आठ भेदों का वर्णन किया है, जिनमें इन तत्वों का अंतर्भाव मान लेना चाहिए। परा प्रकृति जीवात्मा, यह अपरा प्रकृति तो जड़ है, परंतु इसके ऊपर भगवान की परा अर्थात चेतन प्रकृति है, जिसके द्वारा जीवात्मा का संकेत होता है। यह प्रकृति अपरा प्रकृति की अपेक्षा सूक्ष्म और उससे अधिक श्रेष्ठ और सामर्थ्यवान है और उसके द्वारा ही यह जगत धारण किया जाता है। इस तथ्य को इस प्रकार आसानी से समझा जा सकता है, जब एक कुम्हार विभिन्न प्रकार के बर्तन बनाता है तो उन बर्तनों को बनाने वाला तो कुम्हार है, जो अपने कौशल से मिट्टी को भिन्न भिन्न रूप के बर्तनों में ढाल देता है। जिन बर्तनों का निर्माण होता है उनमें मिट्टी को तो हम अपरा प्रकृति मान लें और कुम्हार के कौशल को परा प्रकृति मान लें, तो इस उपमा से सृष्टि का निर्माण भी कुछ कुछ समझ में आ सकता है, परंतु यह दृष्टांत केवल समझने के लिए है।
परमात्मा को तो सृष्टि का अभिन्न निमित्तोपादान कहा, कारण कहा जाता है। अर्थात वह स्वयं ही रचने वाला है, स्वयं ही रचना कौशल है और स्वयं ही सब रूपों में बना हुआ है। कुम्हार का उदाहरण तो केवल इस तथ्य को समझने के लिए ही दिया गया है। वास्तव में परमात्मा और उसकी रचना के लिए कोई भी उदाहरण पूर्ण रूप से लागू नहीं होता। संबंध, परा और अपरा प्रकृतियों को ही संपूर्ण भूतों की उत्पत्ति का कारण बताते हुए उनके ऊपर अपनी विलक्षण स्थिति का निरूपण करते हुए भगवान कहते हैं, श्लोक नंबर छः, हे अर्जुन, तू ऐसा समझ कि संपूर्ण भूत इन दोनों प्रकृतियों से ही उत्पत्ति वाले हैं और मैं संपूर्ण जगत का उत्पत्ति तथा प्रलय रूप हूँ, अर्थात संपूर्ण जगत का मूल कारण हूँ। जगत का प्राकट्य और लय भगवान से। इस श्लोक में भगवान ने अपनी सृष्टि को भी दो रूपों में स्पष्ट करते हुए बताया है कि सृष्टि में मोटे तौर पर दो वर्ग समझे जा सकते हैं। इनमें से सर्वाणी भूतानी शब्दों से तो समस्त जीवधारियों का संकेत किया गया है। इनमें मनुष्य, पशु, पक्षी, वृक्ष, वनस्पति इत्यादि सब सम्मिलित हैं। कृत्स्न जगत में जड़, चेतन, चर और अचर सभी का समावेश है। संपूर्ण भूत प्राणियों को उन्होंने अपनी उपर्युक्त प्रकृतियों से उत्पन्न होने वाला बताया और अपने आप को जगत की उत्पत्ति का कारण और विलीन होने का स्थान बताया। यह वर्णन शैली इसलिए अपनाई गई है क्योंकि कुछ लोग ऐसा समझते हैं कि जीवधारी प्राणी तो चलते फिरते दिखाई देते हैं, उनमें तो भगवान की स्थिति मानी जा सकती है, परंतु जो जड़ संसार है वह तो अचेतन है, उसमें भी परमात्मा स्थित है, ऐसा मानना कुछ लोगों को कठिन प्रतीत होता है। परंतु इस श्लोक के द्वारा भगवान ने यह स्पष्ट किया कि वे आत्म रूप से सब में अवस्थित हैं। इसका तात्पर्य यह है कि जितने भी जड़ चेतन पदार्थों में अस्तित्व दिख पड़ता है, उस अस्तित्व का प्राकट्य भगवान के सत्तावान होने के कारण है। इसमें समस्त जीवधारी और जड़ सृष्टि आ जाते हैं। जीवधारी भी जो चेष्टावान दिखाई पड़ते हैं, उनका आधार भी भगवान की यह परा प्रकृति है, जो जीवधारियों के शरीर को व्याप्त करके उनमें प्राणों का संचार करती है। जिस प्रकार बादल के टुकड़े वायु की शक्ति से आकाश में उड़ते हुए तरह तरह के रूप धारण कर लेते हैं और आपस में व्यवहार भी करते हुए दिखाई पड़ते हैं और फिर आकाश में ही विलीन हो जाते हैं, इसी प्रकार संपूर्ण चराचर भूतों की उत्पत्ति भगवान से ही होती है। भगवान में ही वे स्थित रहते हैं और फिर भगवान में ही विलीन हो जाते हैं। संबंध इस बात को और अधिक स्पष्ट करते हुए भगवान कहते हैं, श्लोक नंबर सात, इसलिए हे धनंजय, मेरे सिवाय किंचित मात्र भी दूसरी वस्तु नहीं है। यह संपूर्ण जगत सूत्र की मणियों के सदृश मेरे में गुथा हुआ है। भगवान ही जगत रूप। यह एक अत्यंत महत्वपूर्ण श्लोक है और इसमें भगवान जगत में अपनी सर्वव्यापकता को स्पष्ट करते हैं।
सूत की माला बनाते समय सूत को ही गूंथ कर उसकी मणियाँ मनके बना देते हैं। ये मनके आकार और रूप में सूत से भिन्न दिखाई देते हुए भी वास्तव में सूत ही होते हैं। इस उदाहरण को देकर भगवान बताते हैं कि अस्तित्व रूप से तो केवल वे ही संसार की हर वस्तु में अनुगत हैं, परंतु विभिन्न नाम, रूप और आकार को ग्रहण करके वे भिन्न भिन्न से दीख पड़ते हैं। सोने के आभूषण, नाम, रूप और आकार की दृष्टि से शरीर के भिन्न भिन्न अंगों में पहने जाते हैं, परंतु उनमें अनुगत वस्तु केवल स्वर्ण ही है। इस तरह नाम, रूप और आकार की भिन्नता व्यवहार के लिए उपयोगी है, परंतु मूल्यांकन के लिए सब एक ही वस्तु समझी जाती है। संबंध। इसके बाद चार श्लोकों में भगवान ने उन मुख्य मुख्य वस्तुओं और तत्वों का उल्लेख किया है जो संसार में सर्वत्र दृष्टिगोचर होते हैं, और यह बताया है कि उन सब में भगवान किस प्रकार और किस रूप में व्याप्त हैं। इन श्लोकों का भाव समझने के लिए एक उदाहरण कदाचित अधिक सहायक हो सकेगा। यह उदाहरण सिनेमा में प्र, प्र, प्रयुक्त होने वाले प्रोजेक्टर का है। इसमें एक तेज बल्ब जलता है। बल्ब के सामने फिल्म चलती है और उस फिल्म में बने हुए चित्र पर्दे पर दिखाई देते हैं। वास्तव में पर्दे पर दिखने वाले चित्रों में केवल प्रकाश और छाया के मिश्रण से विभिन्न प्रकार के आकार और रूप होते हैं। उन सब का कारण वह बल्ब है जो प्रोजेक्टर से प्रकाश की किरणें फेंकता है। पर्दे पर दिखने वाले चित्रों में प्रकाश और छाया की विविधता बल्ब के कारण नहीं है। बल्ब से तो अखंड एक रस प्रकाश निकलता है, पर फिल्म में बनी आकृतियों से उसमें विभिन्नता हो जाती है। इसी प्रकार भगवान की परा प्रकृति से निकलने वाली चेतन शक्ति उनकी अपरा प्रकृति के माध्यम से सब भूतों को प्रकट करती है। अब भगवान कहते हैं, श्लोक नंबर आठ, हे अर्जुन, जल में मैं रस हूँ तथा चंद्रमा और सूर्य में प्रकाश हूँ और संपूर्ण वेदों में ओंकार हूँ तथा आकाश में शब्द और पुरुषों में पुरुषत्व हूँ। भगवान ही वस्तुओं के विशेष गुणों के रूप में अभिव्यक्त। जल का आधार रस है। यदि जल में द्रवता ना हो तो वह बर्फ या भाप के रूप में हो सकता है, परंतु जल होने के लिए उसमें द्रवता होना आवश्यक है। इसीलिए भगवान अपने को जल में रस बताते हैं, चंद्रमा और सूर्य में अपने को प्रकाश बताते हैं, जिसके बिना सूर्य सूर्य नहीं है और चंद्रमा चंद्रमा नहीं है। तात्पर्य यह है कि जिस वस्तु का जो विशेष गुण है वह गुण ही उस वस्तु के रूप में व्यक्त है, परंतु उस विशेष गुण की उत्पत्ति भगवान से ही है।
संपूर्ण वेदों का तात्पर्य ओंकार को बताया जाता है। वास्तव में ओंकार एक शब्द या ध्वनि मात्र नहीं है। ओंकार के महत्व का पूरा वर्णन मांडुक्य उपनिषद में आया है, जिसमें ओम शब्द में प्रयुक्त होने वाले वर्णों अ, उ, म से समस्त सृष्टि की उत्पत्ति बताई गई है। जहाँ ओम का उच्चारण समाप्त होता है, उस अमात्र से अनंत का संकेत बताया गया है। इसलिए भगवान वेद में अपने को ओंकार बताते हैं। आकाश यद्यपि जड़ तत्व है, परंतु सब कंपनों का आधार वही है। पदार्थ विज्ञान में भी यह बताया जाता है कि सब पदार्थों के अणु में केवल आकाश और ऊर्जा बिंदु ही हैं। जितने प्रकार के विकिरण हैं, उनके आधार कंपन हैं और वे आकाश में ही स्थित हैं। इसलिए आकाश का गुण शब्द बताया गया है, जिससे भगवान अपना रूप मानते हैं। इसी प्रकार पुरुषों की विशेषता उनके पुरुषत्व में है, जिसे भगवान ने अपना रूप बताया है। संबंध, अन्य वस्तुओं का उदाहरण देते हुए भगवान कहते हैं, श्लोक नंबर नौ, पृथ्वी में पवित्र गंध और अग्नि में तेज हूँ और संपूर्ण भूतों में उनका जीवन हूँ, अर्थात जिससे वे जीते हैं, वह मैं हूँ और तपस्वियों में तप हूँ। श्लोक नंबर दस, हे अर्जुन, तू संपूर्ण भूतों का सनातन कारण मेरे को ही जान, मैं बुद्धिमानों की बुद्धि और तेजस्वियों का तेज हूँ। श्लोक नंबर ग्यारह, हे भरत श्रेष्ठ, मैं बलवानों का आसक्ति और कामनाओं से रहित बल अर्थात सामर्थ्य हूँ और सब भूतों में धर्म के अनुकूल अर्थात शास्त्र के अनुकूल काम हूँ। भगवान ही एक मूल तत्व। जिस प्रकार जल का गुण रस है और आकाश का गुण शब्द अथवा कंपन है, उसी प्रकार पृथ्वी का गुण गंध बताया जाता है और अग्नि का गुण तेज। इन चार तत्वों के मूलभूत गुणों को अपना ही रूप बताकर नौवें श्लोक की दूसरी पंक्ति में भगवान उस जीवन तत्व को भी अपना ही रूप बताते हैं जो संपूर्ण भूत प्राणियों का मूल तत्व है। दसवें श्लोक में भगवान सब भूत प्राणियों का सनातन बीज अपने को ही बताते हैं। बीज की यह विशेषता होती है कि यदि उसे काट कर देखा जाए तो उसमें वृक्ष की लकड़ी, तने, पत्ते, फूल, फल इत्यादि का कोई भी चिन्ह नहीं होता, परंतु उसके अंदर वह शक्ति केंद्रीभूत होती है जो जल और पृथ्वी के संयोग से इन सब वस्तुओं की रचना कर डालती है। बुद्धिमानों में बुद्धि की विशेषता यह है कि उसकी सहायता से व्यक्ति अगिनत विषयों का अध्ययन और उनका विश्लेषण करने में समर्थ हो जाता है। इसी प्रकार एक तेजवान व्यक्ति अपने तेज की शक्ति से असंख्य व्यक्तियों पर प्रभाव डालकर उनके अंदर विभिन्न प्रकार की शक्तियों के विकास की वृत्ति उत्पन्न कर देता है।
ग्यारहवें श्लोक में भगवान ने एक बहुत महत्वपूर्ण बात कही है। वे कहते हैं कि मैं बलवानों का बल हूँ, परंतु वह बल ऐसा है जिसमें कामना और आसक्ति का समावेश नहीं है। इसका तात्पर्य यह है कि जिस बल का प्रयोग कामना की पूर्ति अथवा सुख भोग के लिए किया जाता है, वह भगवान का रूप नहीं है, बल्कि जिस बल के द्वारा दूसरों का कल्याण, उपकार और सुरक्षा होते हैं, वही बल भगवान का रूप है। इस प्रकार सब भूत प्राणियों में जो काम है, उसकी गति यदि धर्म के प्रतिकूल नहीं है तो वह काम भी भगवान का रूप है। वास्तव में काम की असाधारण शक्ति का उपयोग धर्म के लिए ही किया जाना चाहिए और इसी उद्देश्य से मनुष्यों में काम के उपयोग के अत्यंत पवित्र नियम बताए गए हैं। रामायण में तो महाकवि तुलसीदास ने श्री राम के विवाह के अवसर पर श्री राम जी के घोड़े को कामदेव की उपमा देकर यह संकेत किया है कि विवाह जैसे पवित्र संस्कार में काम किस प्रकार विभिन्न नियमों की लगाम से बंधा होना चाहिए। परंतु आधुनिक युग में तो कभी कभी लगता है कि काम मनुष्यों की सवारी न होकर मनुष्यों पर सवार होकर कैसे कैसे अनर्थ करता है। संबंध प्रकृति को तीन गुणों से युक्त बताया जाता है। ये गुण हैं सतोगुण, तमोगुण, सतोगुण, रजोगुण और तमोगुण। इनमें सतोगुण का लक्षण ज्ञान, सुख और प्रकाश है। रजोगुण का लक्षण आसक्ति, इंद्रियों का विषयों के प्रति आकर्षण और क्रिया है। तमोगुण का लक्षण अज्ञान, जड़ता और अंधकार है। ये गुण प्रकृति के तीन भिन्न भिन्न अंग नहीं हैं, वरन प्रकृति को व्यक्त करने के मूलभूत तत्व हैं। इसे समझने के लिए एक रस्सी को लें, जिसे तीन रगों की कई डोरियाँ बटकर बनाया गया है। वास्तव में रस्सी में उन डोरियों के अतिरिक्त और कोई पदार्थ नहीं है। डोरियों का गुथा हुआ रूप ही रस्सी कहलाता है, परंतु रस्सी के रूप में वे डोरियाँ ही क्रियाशील हैं। इसी प्रकार इन तीन गुणों का गुथा हुआ रूप ही प्रकृति है, परंतु प्रकृति के रूप में ये गुण ही क्रियाशील रहते हैं। नित्य परिवर्तनशील होने के कारण इनसे ही सृष्टि में विविधता दिख पड़ती है। इसके विषय में बताते हुए भगवान कहते हैं, श्लोक नंबर बारह, जो सत्वगुण से उत्पन्न होने वाले भाव हैं और जो रजोगुण से तथा तमोगुण से होने वाले भाव हैं, उन सबको तू मेरे से ही होने वाले जान, परंतु वास्तव में उनमें मैं और वे मेरे में नहीं हैं। सब भावों में भगवान ही अभिव्यक्त। इस महत्वपूर्ण श्लोक द्वारा भगवान बताते हैं कि इन गुणों से उत्पन्न होने वाले जितने भाव हैं, वे यद्यपि भगवान की शक्ति से ही व्यक्त होते हैं, तथापि न तो ये गुण भगवान में हैं और न भगवान इन गुणों में हैं। इसे समझने के लिए एक उदाहरण लें। किसी भी कार्यालय में जितना कार्य होता है, वह उस कार्यालय में लगे हुए बिजली के बल्बों के प्रकाश में ही होता है।
कार्यों में बड़ी विविधता होती है। कोई कार्य विचारपूर्ण होता है, किसी में बहुत अधिक क्रियाओं का समावेश होता है और कुछ कार्यों में कुछ न करने का निश्चय भी होता है। इन सब प्रकार के विचारों या क्रियाओं का प्रकाश से कोई संबंध नहीं होता है और न उस प्रकाश में ही इन विविधताओं का कोई चिन्ह होता है। ये विविधताएँ तो उस कार्यालय के विशेष नियमों और कार्यशैली के अंतर्गत होती हैं। इसी प्रकार यद्यपि सारी सृष्टि की विविधता प्रकृति के इन तीन गुणों द्वारा ही व्यक्त होती है, परंतु उसके पीछे कार्य करने वाली जो भगवान की शक्ति है, उसमें इन गुणों का कोई समावेश नहीं होता है। संबंध। यहाँ प्रश्न यह उठता है कि जब भगवान की शक्ति से ही उनकी प्रकृति परिचालित होती है तो लोग भगवान को क्यों नहीं पहचानते? इसके लिए भगवान कहते हैं, श्लोक नंबर तेरह, गुणों के कार्य, सात्विक, राजस और तामस, इन तीनों प्रकार के भावों से, अर्थात राग, द्वेष आदि विकारों से और संपूर्ण विषयों से यह सब संसार मोहित हो रहा है। इसलिए इन तीनों गुणों से परे मुझ अविनाशी को तत्व से नहीं जानता। त्रिगुणात्मक भावों से संसार मोहित। इन तीन प्रकार के गुणों से जो संसार में विविधता उत्पन्न होती है, उसमें मनुष्यों की बुद्धि इतनी भ्रमित रहती है कि इस नित्य परिवर्तनशील प्रकृति से व्यवहार करते हुए ही सारे जीवधारी मोहित रहते हैं। उन्हें इतना अवकाश ही नहीं रहता कि सृष्टि चक्र को परिचालित करने वाले अविनाशी आत्म तत्व की ओर भी कुछ ध्यान दें। वास्तव में इन तीन गुणों से पूर्ण प्रकृति द्वारा जो दृश्य इस संसार के रूप में दिखाया जाता है, वह इतना मनमोहक और रमणीय लगता है कि मनुष्य इस जगत द्वारा प्रस्तुत भोग सामग्री को ही भोगना अपने जीवन का परम लक्ष्य समझ बैठता है। बार बार भोगी का चिंतन करते रहने से बुद्धि जड़ और स्थूल हो जाती है। इस कारण सूक्ष्म तत्वों की ओर मनुष्य का ध्यान ही नहीं जाता। यद्यपि ये सारे स्थूल तत्व सूक्ष्म भावों को ही प्रकट करने वाले हैं, परंतु मनुष्य की बुद्धि उन सूक्ष्म भावों को ग्रहण नहीं कर पाती। उदाहरण के लिए भोजन को ही लें। भोजन में स्वाद भी होता है और पोषक तत्व भी होता है। मनुष्य के शरीर को पोषक तत्व की आवश्यकता होती है, परंतु स्वाद केवल इसलिए होता है जिससे भोजन को ग्रहण करने में मनुष्य की रुचि रहे। जिनकी बुद्धि स्थूल होती है, वे भोजन को उसके पोषक तत्व का विचार करके ग्रहण नहीं करते, वरन केवल स्वाद के लिए ही ग्रहण करते हैं। इस प्रकार से ग्रहण किया गया भोजन कभी-कभी स्वास्थ्य के लिए हानिकर भी होता है। पोषक तत्व के विषय में नहीं जानने के कारण मनुष्य का आहार असंतुलित हो जाता है, जिससे कभी-कभी शरीर को बहुत से रोग भी घेर लेते हैं। जिस भोजन से मनुष्य को पुष्टि और संतुष्टि मिलनी चाहिए, वही उसके लिए विनष्टि का कारण बन जाता है। यही भोगों से मोहित होना है। संबंध। इस स्थल पर यह शंका होती है कि जितने भी भोग दिख पड़ते हैं, वे इतने रमणीय हैं कि उनकी ओर मनुष्य बरबस आकर्षित होता है। यदि इन सब का परिणाम दुखकर और हानिकर ही है, तो इस स्थिति से बचने का क्या उपाय है?
इस शंका के निवारण के लिए भगवान कहते हैं, श्लोक नंबर चौदह। यह अलौकिक अर्थात अति अद्भुत त्रिगुणमयी मेरी योग माया बड़ी दुस्तर है, परंतु जो पुरुष मेरे को ही निरंतर भजते हैं, वे इस माया का उल्लंघन कर जाते हैं, अर्थात संसार से तर जाते हैं। माया से तरने के लिए भगवत भजन। इस श्लोक में भगवान ने अपनी त्रिगुणमयी माया को बहुत दुस्तर बताया है। प्रश्न यह उठता है कि क्या यह माया बनी ही इसलिए है कि मनुष्य को मोहित करे? यह प्रश्न भी मन में बहुत उठता है कि आखिर भगवान ने इस संसार प्रपंच को ऐसा क्यों बनाया जिससे सब प्राणी सुख की आशा रखते हैं, परंतु परिणाम में उनके हाथ दुख ही लगता है। वास्तव में बात यह है कि इसमें भगवान की अथवा उनकी प्रकृति रूपी माया की ओर से मनुष्य की कोई वंचना करने का तो भाव ही नहीं हो सकता। इसके विपरीत प्रकृति और माया का यह सब खेल भगवान द्वारा ही इसलिए रचा जाता है जिससे भगवान का ही अंश जीव सुगमता पूर्वक इसके माध्यम से अपने स्वरूप को पहचान ले। परंतु होता इसका उल्टा ही है। इसके लिए गोस्वामी तुलसीदास जी कहते हैं, ईश्वर अंश जीव अविनाशी, चेतन अमल सहज सुख राशि, सो माया बस भयउ गुसाई, बंध्यो करी करकट की नाई। माया से मनुष्य के मोहित होने का उदाहरण तोते और बंदर को पकड़ने की क्रिया से दिया गया है। तोता पकड़ने वाला पृथ्वी पर बाँस की खपच्चियाँ गाड़ देता है और उसमें एक डोरा बाँध देता है, जो एक बाँस के टुकड़े में पिरोया जाता है। उसके नीचे तोतों को आकर्षित करने के लिए कुछ दाने डाल देता है। उन्हें खाने के लिए जैसे ही तोता बाँस पर आकर बैठता है, उसके भार से वह बाँस घूम जाता है और तोता उल्टा हो जाता है। उल्टा होने के कारण न तो वह उड़ पाता है और न ही बाँस को इस डर से छोड़ता है कि कहीं वह गिर न जाए। इस प्रकार स्वयं बाँस को पकड़े रहते हुए ही वह बहेलिए द्वारा पकड़ लिया जाता है। इसी प्रकार बंदर को पकड़ने के लिए मदारी छोटे मुँह का एक लोटा पृथ्वी में गाड़ देता है। लोटे में चने के दाने रख देता है। बंदर उसमें हाथ डालकर दानों से अपनी मुट्ठी भर लेता है। मुट्ठी बंधने के कारण वह न तो अपना हाथ बाहर निकाल पाता है और न ही दानों के लोभ से उनको छोड़ता है। इस प्रकार बंदर स्वयं सुगमता से पकड़ा जाता है। यह बात तो पशुओं के बंधने की हुई, जिनमें बुद्धि का प्रकाश नहीं है, परंतु बुद्धि का विवेक जागृत न होने के कारण मनुष्य भी इसी प्रकार माया से मोहित होकर बंधन में पड़ता है और तरह तरह के कष्ट उठाता है। इस श्लोक में भगवान इस माया को अपनी ही दिव्य शक्ति बताते हुए कहते हैं कि यह माया पार होने में बहुत दुर्गम है, परंतु जो व्यक्ति इस माया के बंधन से छूटना चाहते हैं उनके लिए यही उपाय है कि वे मायापति भगवान का निरंतर स्मरण करें और उनकी शरण लें। संसार के भोगों की और ममत्व और आसक्ति का भाव न रखकर समत्व बुद्धि से निष्काम कर्म करने के लिए ही उनका उपयोग करें। संबंध, यहाँ यह शंका उठती है कि यदि माया से तरने के लिए केवल भगवान के भजन करने जैसा सरल उपाय है तो सब लोग इस उपाय को क्यों नहीं कर लेते और जगत के प्रपंच में पड़कर भांति भांति के दुख क्यों उठाते हैं? इसके लिए भगवान कहते हैं, श्लोक नंबर पंद्रह, ऐसा सुगम उपाय होने पर भी माया द्वारा हरे हुए ज्ञान वाले और आसुरी भाव को धारण किए हुए तथा मनुष्यों में नीच और दूषित कर्म करने वाले मूढ़ लोग तो मेरे को नहीं भजते हैं। भगवत भक्ति का विरोधी आसुरी भाव। माँ का अर्थ है न होना तथा या का अर्थ है जो। इस तरह माया का अर्थ हुआ जो न हो, जिसकी वास्तविकता नहीं है उसको अपने दुराग्रह और अहंकार के कारण वास्तविक समझ लेना ही मनुष्य के ज्ञान का हरा जा, हरा जाना है। लोग अपने चारों ओर बड़े बड़े राजमहलों के खंडहर देखते हैं, जिनके बनाने वालों ने यह आशा की थी कि उनके वंशज सदैव उन महलों में सुरक्षित रहेंगे, परंतु वे राजवंश विलीन हो गए और उनके वंशजों का कोई पता भी नहीं है। यह देखते हुए भी मनुष्य यह सोचता है कि कदाचित मैं इस प्रयत्न में सफल हो जाऊं, और फिर वह इस काल्पनिक सफलता के लिए नीच से नीच और दूषित कर्म करने से नहीं हिचकता। ऐसे मनुष्य को इस श्लोक में नराधम कहा है। आसुरी भाव के लिए गीता के सोलहवें अध्याय में विस्तार पूर्वक वर्णन आएगा। संक्षेप में यहाँ इतना ही कहना पर्याप्त है कि अन्याय, धर्म, अधर्म इत्यादि का विचार किए बिना तरह तरह की धन संपत्ति बटोरने का प्रयत्न करना और उसके लिए अन्य प्राणियों को कष्ट देने में नहीं हिचकना, अपनी क्षणिक सफलता पर गर्वित हो जाना और उसके मद में चूर होकर अनुचित उचित का विचार नहीं करना आसुरी भाव के मुख्य लक्षण हैं। संबंध, यहाँ यह तो स्पष्ट हो गया कि किस प्रकार के लोग भगवान का भजन नहीं करते। अब भगवान यह बताते हैं कि किस प्रकार के लोग भगवान का भजन करते हैं। श्लोक नंबर सोलह। हे भरत वंशियों में श्रेष्ठ अर्जुन, उत्तम कर्म वाले अर्थार्थी, आर्त, जिज्ञासु और ज्ञानी अर्थात निष्कामी, ऐसे चार प्रकार के भक्तजन मेरे को भजते हैं। चार प्रकार के भक्त। यहाँ यह स्पष्ट समझ लेना चाहिए कि केवल झांझ, खड़ताल आदि लेकर भगवान का गुणगान करना ही उनका भजन करना नहीं है, वरन अपने कर्तव्य कर्मों को सुख और कामना की पूर्ति का विचार छोड़कर भगवान को अर्पण कर देना भी उन कर्मों द्वारा भगवान की पूजा करना है। ऐसे मनुष्य का हृदय हर समय एक प्रसन्नता से भरा रहता है और उसमें वह भगवान का कीर्तन, भजन इत्यादि भी अत्यंत प्रेम से करता है। इस प्रकार के भजन करने वाले की भगवान ने चार श्रेणियां बताई हैं जो निम्नलिखित हैं। नंबर एक आर्त, नंबर दो जिज्ञासु, नंबर तीन अर्थार्थी और नंबर चार ज्ञानी भगत।
नंबर एक, आर्त। जो सांसारिक कष्टों की निवृत्ति के लिए केवल भगवान के आश्रित होकर उनका भजन स्मरण करता है, उसको आर्त भक्त कहते हैं। आर्त भक्तों में द्रौपदी का उदाहरण दिया जाता है, जिसने कौरवों की सभा में अपने को असहाय समझकर भगवान का स्मरण किया। इस प्रकार विभीषण भी आर्त भक्त था, जिसने रावण के तिरस्कार के कारण दुखी होकर भगवान की शरण ली। नंबर दो, जिज्ञासु। कुछ पवित्र हृदय व्यक्तियों के मन में यह उत्कट अभिलाषा जागृत हो जाती है कि वे भगवान के रहस्य और उनके गुण आदि के विषय में स्पष्ट रूप से ज्ञान प्राप्त करें। वे फिर सांसारिक बातों की बिल्कुल परवाह न करके तत्व ज्ञान की खोज में जुट जाते हैं। ऐसे लोग जिज्ञासु भगत कहलाते हैं। उदाहरण के लिए राजा परीक्षित ने भगवत तत्व की जिज्ञासा के कारण सुखदेव जी से उपदेश ग्रहण किया और उद्धव जी ने स्वयं श्री कृष्ण से उनके अलौकिक तत्व का ज्ञान प्राप्त किया। नंबर तीन, अर्थार्थी। जो व्यक्ति इस लोक अथवा परलोक के भोगों की प्राप्ति के लिए एकमात्र भगवान का आश्रय ग्रहण करते हैं, वे अर्थार्थी भक्त कहलाते हैं। अर्थार्थी भक्तों में सुग्रीव और ध्रुव का नाम लिया जाता है, जिन्होंने राज्य प्राप्ति के उद्देश्य से भगवान की शरण ग्रहण की। नंबर चार, ज्ञानी भगत। कुछ लोग स्वभाव से ही विरक्त होते हैं और उनकी दृष्टि में एक परमात्मा के अतिरिक्त और किसी की भी सत्ता नहीं रहती। वे निरंतर आत्मानंद में ही लीन रहते हैं। ऐसे भक्त ज्ञानी भक्त कहलाते हैं। ज्ञानी भक्तों के उदाहरण स्वरूप सुखदेव जी, सनकादिक इत्यादि के नाम लिए जाते हैं। ज्ञानी भक्तों की श्रेणी में वे लोग भी आ जाते हैं जो सांसारिक प्रपंच का कुछ भी विचार नहीं करके ज्ञान योग की साधना में लगे रहते हैं। इन सभी श्रेणियों के भक्तों को भगवान ने पुण्य कर्मा बताया है। कारण यह है कि भगवान की भक्ति का हेतु कुछ भी हो, परंतु ऐसे भक्तों के हृदय में भगवान का ध्यान इतने गहन रूप से रहता है कि उनके द्वारा न तो कोई पाप कर्म किया जाता है, न वे भगवान को छोड़कर किसी अन्य चेष्टा का आश्रय ही लेते हैं। इन चारों श्रेणियों में पारस्परिक श्रेष्ठता का भी कोई क्रम नहीं समझा जाता। वास्तव में होता यह है कि भगवान की भक्ति करने का हेतु चाहे कष्ट की निवृत्ति हो, चाहे अर्थ प्राप्ति की इच्छा हो और चाहे जिज्ञासु हो, परंतु भक्ति के फल स्वरूप जो भगवान की प्राप्ति होती है, उसमें भक्ति करने का साधन विलीन ही हो जाता है। संबंध, यद्यपि इस श्लोक में भगवान ने भक्तों की पारस्परिक श्रेष्ठता का कोई वर्णन नहीं किया है, परंतु ज्ञानी भक्त की एक विशेषता होती है जिसकी ओर संकेत करते हुए भगवान कहते हैं। श्लोक नंबर सत्रह।
उनमें भी नित्य मेरे में एक ही भाव से स्थित हुआ अनन्य प्रेम भक्ति वाला ज्ञानी भक्त अति उत्तम है, क्योंकि मेरे को तत्व से जानने वाले ज्ञानी को मैं अत्यंत प्रिय हूँ और वह ज्ञानी मेरे को अत्यंत प्रिय है। ज्ञानी भक्त की विशिष्टता। ज्ञानी भक्त की विशेषता यह है कि वह भगवान में अभेद रूप से लीन हो जाता है। भगवान को तत्व से जान लेने के कारण ऐसे भक्त के हृदय में और किसी बात के लिए स्थान ही नहीं रहता। रहीम कवि कहते हैं, प्रीतम छवि नैनन बसी, पर छवि कहाँ समाए, भरी सराय रहीम लखी, आप पथिक फिर जाए। ऐसे भक्त को सांसारिक कामनाओं अथवा अलौकिक और पारलौकिक सुखों को वापस भेज देने की चेष्टा नहीं करनी पड़ती। वे तो ऐसे प्रेमी भक्त के पास आने का साहस ही नहीं कर पाते। इसलिए भगवान यह कहते हैं कि जिस ज्ञानी भक्त का हृदय मुझसे एकाकार हो गया है, वह केवल एक मेरे प्रेम रस में छका रहता है और मैं उसमें रमा रहता हूँ। संबंध, यहाँ यह शंका उठती है कि क्या अन्य तीन श्रेणियों के भक्त ज्ञानी भक्त की अपेक्षा कुछ नीची श्रेणी के हैं? इस शंका का निवारण करते हुए भगवान स्थिति को स्पष्ट करते हुए कहते हैं, श्लोक नंबर अठारह, यद्यपि ये सभी उदार हैं, अर्थात श्रद्धा सहित मेरे भजन के लिए समय लगाने वाले होने से उत्तम है, परंतु ज्ञानी भक्त तो साक्षात मेरा स्वरूप ही है, ऐसा मेरा मत है, क्योंकि वह स्थिर बुद्धि ज्ञानी भक्त अति उत्तम गति स्वरूप मेरे में ही अच्छी प्रकार स्थित है। सभी भक्त उदार। इस श्लोक का तात्पर्य यह है कि सभी श्रेणियों के भक्त समान रूप से उदार हैं, परंतु ज्ञानी भक्त भगवान से इस प्रकार एकाकार हो जाते हैं जैसे आग में पड़कर लकड़ी स्वयं आग का अंगारा बन जाती है। ऐसी लकड़ी की आकृति तो पूर्ववत ही रहती है, उसकी गांठें और छाल भी लगभग पूर्ववत ही दिखाई देती हैं, परंतु वह लकड़ी नहीं रहती, आग का धधकता हुआ अंगारा ही बन जाती है। इसलिए भगवान ज्ञानी भक्त को अपनी आत्मा ही बताते हैं। इसमें प्रश्न पारस्परिक श्रेष्ठता का नहीं है, वरन ज्ञानी भक्त की अपनी विशेषता अवश्य है। संबंध, ऐसे ज्ञानी भक्त संसार में दुर्लभ माने जाते हैं। यहाँ दुर्लभ का अर्थ यह नहीं है कि उनको पाने के लिए कोई भारी चेष्टा करनी पड़ती है या उनकी खोज करना अत्यंत दुर्गम कार्य है। कहा जाता है कि यदि मनुष्य में ज्ञानी भक्तों के संपर्क में आने की उत्कट अभिलाषा जागृत हो जाए तो ऐसे भक्त स्वयं प्रकट होकर दर्शन देते हैं, परंतु वास्तव में दुर्लभता तो उत्कट अभिलाषा की है। यह बात अवश्य है कि ऐसे ज्ञानी भक्तों की संख्या बहुत कम होती है, परंतु संख्या में कम होने से उनकी सामर्थ्य और शक्ति अनंत गुनी बढ़ जाती है। इसलिए भगवान कहते हैं श्लोक नंबर 19, जो बहुत जन्मों के अंत में जन्म, अंत के जन्म में तत्व ज्ञान को प्राप्त हुआ ज्ञानी, सब कुछ वासुदेव ही है, अर्थात वासुदेव के सिवाय अन्य कुछ है ही नहीं, इस प्रकार मेरे को भजता है, वह महात्मा अति दुर्लभ है। ज्ञानवान भक्त की दुर्लभता। कई जन्मों में साधन करने के पश्चात जिस भक्त को भगवान का तत्व ज्ञान प्राप्त हो जाता है, वही उसका अंतिम जन्म होता है। ऐसे ज्ञानी भक्त की दृष्टि में न तो संसार की सत्ता रहती है, न मनुष्य शरीर के जन्म मरण की। उसके लिए तो केवल एक भगवान की ही सत्ता नित्य रहती है, जिससे वह भगवान से एक ही भाव को प्राप्त हो जाता है। संबंध। इस प्रकार पंद्रहवें श्लोक में तो भगवान ने यह बताया है कि जो आसुरी स्वभाव के लोग हैं, वे तो माया से विमोहित होने के कारण भगवान को नहीं भजते और जो स्वभाव से ही भगवान के प्रति आस्था रखते हैं, वे भगवान को भजने वाले भक्त चार श्रेणियों के होते हैं। परंतु इनके अतिरिक्त कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनका न तो स्वभाव आसुरी है और न वे भगवान को प्राप्त करने की ही इच्छा रखते हैं। ऐसे लोग बहुधा सत्कर्म करने वाले होते हैं। परंतु वे सांसारिक कामनाओं की पूर्ति के इच्छुक रहते हैं। ये लोग बहुधा अपनी कामनाओं की पूर्ति के लिए भगवान का भजन न करके अन्य देवताओं का भजन पूजन करते हैं। उन्हीं के विषय में भगवान कहते हैं, श्लोक नंबर बीस, हे अर्जुन, जो विषयासक्त पुरुष हैं, वे तो अपने स्वभाव से प्रेरे हुए तथा भोगों की कामना द्वारा ज्ञान से भ्रष्ट हुए, जिस देवता की पूजा के लिए जो जो नियम लोक में प्रसिद्ध हैं उस उस नियम को धारण करके अन्य देवताओं को भजते हैं, अर्थात पूजते हैं। विषयासक्तों द्वारा देव पूजा। देवता शब्द के विषय में तीसरे अध्याय में कुछ तथ्य प्रस्तुत किए गए हैं। यह बात ध्यान में रखने योग्य है कि देवता भगवान की वह शक्ति है जो भगवान की विभूतियों का सबके कल्याण के लिए वितरण करते हैं। उनमें शक्ति भगवान की ही होती है, परंतु भगवान की शक्तियों के विविध रूपों में प्राकट्य के अनुसार ही उनका कार्य होता है। इस श्लोक में उन लोगों का वर्णन है जो अपनी कामनाओं की पूर्ति के लिए विविध देवी देवताओं को पूजते हैं। ऐसे व्यक्ति देवताओं के पूजन में जिन नियमों को धारण करते हैं, वे नियम उन व्यक्तियों के अपने अपने स्वभाव पर आधारित होते हैं। ऐसे लोग श्रद्धालु अवश्य होते हैं, परंतु उनका भजन पूजन कामनाओं की पूर्ति के लिए होता है। जैसा मनुष्य का स्वभाव होता है, उसके अनुसार ही उसके मन में कामनाओं का उदय होता है। और कामना और इष्ट देवता की भिन्नता के अनुसार भजन पूजन के नियम भी भिन्न भिन्न हो जाते हैं। संबंध, इस प्रकार के उपासकों की उपासना का क्या फल होता है, यह बताते हुए भगवान कहते हैं। श्लोक नंबर 21 जो जो सकामी भक्त जिस जिस देवता के स्वरूप को श्रद्धा से पूजना चाहता है, उस उस भक्त की श्रद्धा को मैं उस ही देवता के प्रति स्थिर करता हूँ। भगवान द्वारा श्रद्धा की सुरक्षा। इस श्लोक में भगवान यह बात विशेष रूप से बताते हैं कि इस प्रकार का सकामी भक्त जो अपनी कामनाओं के अनुसार देवता को पूजता है, पूजना चाहता है, उसकी श्रद्धा को भगवान उसी देवता में स्थापित कर देते हैं। इसका कारण यह है कि श्रद्धा एक अत्यंत मूल्यवान भाव है। यह सही है कि उस श्रद्धा का उपयोग अपनी कामनाओं की पूर्ति के लिए करना ऐसा ही है जैसे बहुमूल्य मणि या स्वर्ण के बदले में कांच के टुकड़े ले लेना। परंतु यदि व्यक्ति विचारशील है तो इसकी बड़ी संभावना रहती है कि वह व्यक्ति उस श्रद्धा को भगवान की ओर मोड़कर अपने जीवन के परम लक्ष्य की प्राप्ति कर ले। यही कारण है कि भगवान श्रद्धा के भाव को सुरक्षित रखना चाहते हैं, चाहे प्रारंभ में वह श्रद्धा कामना पूर्ति के लिए ही हो। संबंध श्रद्धा से युक्त होकर देवता के पूजन का फल बताते हैं। श्लोक नंबर 22 वह पुरुष उस श्रद्धा से युक्त हुआ, उस देवता के पूजन की चेष्टा करता है और उस देवता से मेरे द्वारा ही विधान किए हुए उन इच्छित भोगों को निसंदेह प्राप्त होता है। देव पूजन से भोग प्राप्ति। इस प्रकार जो देवताओं का पूजन किया जाता है, उससे श्रद्धालु भक्तों को इच्छित भोग प्राप्त हो जाते हैं। परंतु यह इच्छित भोगों की प्राप्ति भगवान द्वारा सुनिश्चित विधान के अंतर्गत ही होती है। वास्तव में देखा जाए तो कामनाओं की पूर्ति तो मनुष्य के लिए कभी भी हितकर नहीं होती, परंतु अल्प समय के लिए कामनाओं की पूर्ति के फल स्वरूप जो सुख सुविधा प्राप्त होती दिखाई पड़ती है, उससे चित्त उतने समय के लिए शांत अवश्य हो जाता है। इस बात को समझने के लिए एक उदाहरण दिया जा सकता है। किसी भी बड़े प्रतिष्ठान में, चाहे वह व्यापारिक हो या प्रशासनिक हो, विभिन्न कार्यों के लिए विभिन्न विभाग होते हैं। उन विभागों के द्वारा जो कुछ भी किया जाता है, वह होता है सर्वोच्च संस्थान के विधान द्वारा ही। परंतु हर विभाग अपने अपने क्षेत्र में कुछ स्वतंत्रता रखता है और इसके अनुसार अपने से संबंधित व्यक्तियों को अपने क्षेत्र के अधीन सुख सुविधा प्रदान करता है। कुछ कुछ यही बात भगवान और देवताओं द्वारा दी जाने वाली सुख सुविधा के विषय में समझी जा सकती है। संबंध इस प्रकार देवताओं की उपासना से प्राप्त होने वाले भोगों के विषय में बताते हुए कहते हैं, श्लोक तेईस। परंतु उन अल्पबुद्धि वालों का वह फल नाशवान है तथा वे देवताओं को पूजने वाले उन्हीं देवताओं को प्राप्त होते हैं और मेरे भक्त चाहे जैसे मुझे भजें, वे मेरे को ही प्राप्त होते हैं। भगवत भजन से ही भगवत प्राप्ति।
इस प्रकार देवताओं के भक्त अपनी क्षुद्र कामनाओं और संकुचित विचारों के अंतर्गत ही देवताओं की उपासना से फल प्राप्त करते हैं। इस प्रकार जो फल प्राप्त होते हैं, वे सांसारिक सुख सुविधा की ही प्राप्ति कराते हैं। ये फल बहुत अल्पकालिक होते हैं और उनका कभी न कभी अंत हो ही जाता है। देवताओं की उपासना करते करते मनुष्य अधिक से अधिक उस देवता के स्वरूप को ही प्राप्त कर सकता है। परंतु जो भगवान का भक्त भगवान का भजन करता है, वह अपने साधन की पराकाष्ठा में भगवान के स्वरूप को ही प्राप्त कर लेता है। यहाँ एक बात और विचारणीय है। देवताओं में श्रद्धा रखने वाले कुछ लोग देवताओं का पूजन इसलिए करते हैं जिससे देवता उन्हें भगवान की प्राप्ति करा दें। इस प्रकार का पूजन वास्तव में भगवान का ही पूजन होता है। भक्त प्रवर तुलसीदास जी भगवान के राम रूप के अनन्य उपासक थे, परंतु उन्होंने अपने ग्रंथों में विविध देवी देवताओं की स्तुति की है और सबसे इसी की याचना की है कि वे उनको श्री राम कृपा की प्राप्ति करा दें। एक बात और भी ध्यान देने योग्य है। भगवान की भक्ति करने वाले भक्तों को सभी आवश्यक सांसारिक भोग भी प्राप्त होते रहते हैं, परंतु उन भोगों की प्राप्ति से उन्हें भगवत भजन में कोई बाधा नहीं पड़ती और अंत में उनकी भक्ति उन्हें भगवान की प्राप्ति करा देती है। यदि कोई भक्त भ्रमवश किसी भोग को अपने लिए हितकर समझता है तो भगवान उसी तरह उसके चित्त को उस भोग से हटा देते हैं, जैसे किसी बच्चे के आग को पकड़ने के प्रयत्न को माता दुलार पुचकार कर रोक देती है। इसी प्रकार भक्त की यदि कोई सांसारिक कामना पूरी न हो तो उसमें भी उसका कल्याण ही किसी न किसी रूप में छिपा रहता है। संबंध, भगवान का इतना कल्याणकारी और दया से परिपूर्ण भाव होते हुए भी मनुष्य फिर भी भगवान का भजन नहीं करते। उसका कारण बताते हुए भगवान कहते हैं, श्लोक 24 बुद्धिहीन पुरुष मेरे उस अविनाशी परम भाव को नहीं समझते जिससे उत्तम कोई वस्तु नहीं है। सच्चिदानंद घन परमात्मा मन और इंद्रियों की पहुँच से परे है, परंतु संसार के रूप में वह ही प्रकट है, इस तथ्य को वे नहीं समझ पाते। भगवान का परम भाव बुद्धिहीनों की समझ से परे। सामान्य मनुष्य अपनी कामनाओं से इस प्रकार उलझे रहते हैं कि वे अपनी बुद्धि को ही अपने हित साधन के लिए सर्वोपरि समझते हैं। दृष्टि संकुचित होने के कारण वे उन सब बातों को सोचने में असमर्थ ही होते हैं जो भगवान की सर्वथा सामर्थ्यमयी दृष्टि में सदा प्रकट रहती हैं, प्रत्यक्ष रहती हैं। इसलिए भगवान के विधान पर विश्वास न कर अहंकारवश वे अपने ही निश्चय को उचित समझते हैं। भगवान अव्यक्त होते हुए भी सब प्राणियों के रूप में स्वयं ही प्रकट हैं, परंतु यदि मनुष्य अपनी दृष्टि संकुचित कर ले तो वह ऐसा ही है जैसे अमृत के समुद्र में तैरते हुए कोई अपना मुँह ज़ोर से बंद रखे और इस प्रकार अमृत का पान करने से वंचित रह जाए।
यदि सांसारिक कामना के फलों की प्राप्ति की कैद से मनुष्य अपने को मुक्त कर ले तो फिर वह आत्मानुभव से भगवान के अनंत ज्ञान के खुले आकाश में आनंद पूर्वक विचरण कर सकता है। परंतु भगवान के इस परम अविनाशी स्वरूप को नहीं समझने के कारण ही मनुष्य अपनी क्षुद्र वासनाओं के घेरे में पड़ा रहकर भांति भांति के क्लेश सहता है। संबंध अब इसका कारण बताते हुए कहते हैं। श्लोक 25 अपनी योग माया से छिपा हुआ मैं सबके प्रत्यक्ष नहीं होता, इसलिए यह अज्ञानी जन समुदाय मुझ जन्म रहित अविनाशी परमेश्वर को नहीं जानता। योग माया के कारण भगवान अप्रत्यक्ष। किसी भी कमरे में बनी हुई खिड़की का उपयोग दो प्रकार से होता है। यदि खिड़की खोल दी जाए तो उससे बाहर का सब दृश्य दिखाई दे सकता है, परंतु यदि बंद कर ली जाए तो बाहर का दृश्य दिखाई देना तो दूर रहा, बाहर का प्रकाश भी कमरे में नहीं आ सकता। इसी प्रकार भगवान की माया भगवान को व्यक्त करने का एक सुगम माध्यम है, जिससे मनुष्य उनकी कृपा और रहस्य को हर समय समझ सके। परंतु भोगों में सुख बुद्धि रखने के कारण यही भगवान की माया उनकी आँखों पर एक कुहरा सा बनकर छा जाती है, जिसमें कुछ भी दिखाई नहीं देता। ऐसी कोई भी वस्तु नहीं है जो भगवान से व्याप्त ना हो। इतनी सुगमता पूर्वक भगवान के सानिध्य को हर समय अनुभव न करके जगह जगह भटकने की क्या आवश्यकता है? परंतु जिनका चित्त भोगों की आसक्ति से भ्रमित हो जाता है, वे सर्वव्यापी भगवान से विमुख रहते हैं। यदि प्रकाश के स्रोत की ओर मनुष्य अपनी पीठ कर ले तो फिर उसे सामने अंधेरा ही दिखाई देता है। परंतु प्रकाश को पाने के लिए केवल उसकी ओर मुड़ जाना ही पर्याप्त होता है। संबंध, भगवान की योग माया द्वारा प्रस्तुत भोगों की आसक्ति मनुष्य को तो मोहित कर ही सकती है, परंतु वह भगवान के दिव्य ज्ञान को नहीं ढक सकती। यह बताते हुए भगवान कहते हैं, श्लोक नंबर 26 हे अर्जुन, पूर्व में व्यतीत हुए और वर्तमान में स्थित तथा आगे होने वाले सब भूतों को मैं जानता हूँ, परंतु मेरे को कोई भी श्रद्धा भक्ति रहित पुरुष नहीं जानता है। श्रद्धा भक्ति रहित मनुष्य के लिए भगवान अज्ञेय। भगवान भूत वर्तमान और भविष्य में होने वाले भूतों को इसीलिए जानते हैं क्योंकि सब भूतों में एक उन्हीं की सत्ता का प्राकट्य है। इस प्रकार भगवान भूत मात्र में अखंड रूप से ओतप्रोत रहते हैं, परंतु जिन व्यक्तियों में आस्तिक भाव नहीं है वे भगवान को जानने में असमर्थ रहते हैं। वास्तव में भगवान की माया को मोहित करने वाली समझना ऐसा ही है जैसे प्रकाश के स्रोत की ओर पीठ करने वाले मनुष्य के सामने अंधेरा तो दिख पड़ता है, परंतु वह यह नहीं समझता कि वह अंधेरा स्वयं उसकी ही छाया है।
छाया के बाहर उसे प्रकाश दिख पड़ता है, परंतु वह इस आश्चर्य से घिरा रहता है कि मैं क्यों अंधेरे में हूँ। संबंध, यह अंधकार क्या है, इसका संकेत आगे आने वाले श्लोक में मिलता है। श्लोक नंबर सत्ताईस, क्योंकि हे भरतवंशी अर्जुन, संसार में इच्छा और द्वेष से उत्पन्न हुए सुख दुख आदि द्वंद्व रूप मोह से संपूर्ण प्राणी अति अज्ञानता को प्राप्त हो रहे हैं। राग द्वेष से ही मोह। वास्तव में इच्छा और द्वेष ही चित्त को मोहने वाले वे भाव हैं जिनसे मनुष्य सुख और दुख इत्यादि द्वंद्वों से घिरा रहता है। इन्हीं को तीसरे अध्याय में भगवान ने कल्याण मार्ग में विघ्न डालने वाला शत्रु बताया है। इन्हीं के कारण संसार के व्यक्तियों, घटनाओं और परिस्थितियों में अनुकूलता और प्रतिकूलता का अनुभव करके तरह तरह के संकल्प विकल्प मनुष्य के मन में उत्पन्न होते रहते हैं। उन्हीं के कारण उचित अनुचित का विचार समाप्त होकर मनुष्य ऐसे टेढ़े मेढ़े रास्तों में फंस जाता है कि जहाँ से निकलने का कोई रास्ता ही नहीं मिलता। संबंध, अब भगवान यह बताते हैं कि इन द्वंद्वों से छूटने का उपाय क्या है। श्लोक नंबर 28 परंतु निष्काम भाव से श्रेष्ठ कर्मों का आचरण करने वाले जिन पुरुषों का पाप नष्ट हो गया है, वे राग द्वेषादि द्वंद्व रूप मोह से मुक्त हुए और दृढ़ निश्चय वाले पुरुष मुझे सब प्रकार से भजते हैं। राग द्वेष से मुक्त पुरुष द्वारा ही भजन संभव। इस श्लोक की पहली पंक्ति में यह बताया गया है कि सत्कर्मों को निष्काम भाव से करने करने से मनुष्य न केवल पाप कर्मों से बचा रहता है, वरन पहले किए हुए कर्मों के फलों का भी उल्लंघन कर जाता है। जब चित्त में से राग द्वेष निकल जाते हैं तो मनुष्य दृढ़ निश्चय के साथ भगवान के भजन में लग जाता है। सब कर्तव्य कर्मों को भगवान की प्रीति के लिए और भगवान की शक्ति से ही करता हुआ उसके फलों को इस प्रकार भगवान को अर्पण करता रहता है, जैसे पूजा के फूल चढ़ाए जाते हैं। संबंध, भगवान का भजन करने का क्या फल है, यह बताते हुए भगवान कहते हैं। श्लोक नंबर उनतीस, जो मेरी शरण होकर जरा और मरण से छूटने के लिए यत्न करते हैं, वे पुरुष उस ब्रह्म को तथा संपूर्ण अध्यात्म को और संपूर्ण कर्म को जानते हैं। श्लोक नंबर तीस, जो पुरुष अधिभूत और अधिदैव के सहित तथा अधियज्ञ के सहित सबका आत्मरूप मेरे को जानते हैं, अर्थात जैसे भाप, बादल, धूम, पानी और बर्फ, ये सभी जल स्वरूप हैं, वैसे ही अधिभूत, अधिदैव और अधियज्ञ आदि सब कुछ वासुदेव स्वरूप हैं। ऐसे जो जानते हैं वे युक्त चित्त वाले पुरुष अंत काल में भी मुझको ही जानते हैं, अर्थात प्राप्त होते हैं। ब्रह्म, कर्म, अध्यात्म, अधिभूत, अधिदैव, अधियज्ञ और भगवत प्राप्ति।
इन दोनों श्लोकों में भगवान की शरण होकर जरा और मरण से छूटने के लिए यत्न करने वालों का वर्णन आया है। उसका फल बताते हुए भगवान ने सात बातें कही हैं और यह बताया है कि ऐसा मनुष्य ब्रह्म को, संपूर्ण अध्यात्म को, संपूर्ण कर्म को, अधिभूत, अधिदैव और अधियज्ञ को जानते हुए अंत काल आने पर उन्हें ही प्राप्त हो जाता है। ये सात बातें अगले अध्याय के लिए बीज रूप हैं और इनका विवेचन उस अध्याय में किया जाएगा। ओम तत्सदिति श्रीमद्भगवद्गीतासु उपनिषत्सु ब्रह्मविद्यायां योगशास्त्रे श्रीकृष्ण अर्जुन संवादे ज्ञानविज्ञानयोगो नाम सप्तमोऽध्याय। हरि ओम तत्सत्, हरि ओम तत्सत्, हरि ओम तत्सत्।